मुस्रीम प्रवेज हमद है और मैं पॉपलर फरंट ओफ इंडिया का देलिय स्टेज परसिडेंट हूँ और आज ये जो प्रोटेस्ट है तजाज हुआ है ये पॉपलर फरंट ओफ इंडिया ने इनिशियेट किया है लेकिन बहुत सारी लोकल और्गनाजेशन और इंडिवीजुल्स जैसा कि आपने देखा है अभी ये हमारी स्टेज को सपूर्ट कर रहे हैं और हमारा सिर्फ एकी डीमांड है के देखे इंसान इन्सानी होता है का वो बर्मा का हो पाकिस्तान का हो इंडिया का हो और खास वर से वो लोग जो बिल्कुल ही गरीब हैं मिस्कीन है उन पे बरमा की हकूमत और वहां की पौज जिस तरह से दरंदिगी का मजाहरा कर रही है हमारी तारीख रिवायत रही है भारत की कि हम हमेशा मजलूम आप देखिए हमारी तारीख फलस्तिनियों के साथ हमेशा खड़े रहे उनके शाना बचाना चलते रहे तो आज जरूरत थे इस बात की कि बर्मा के ये लोग जो पनाह चाहते हैं हमारे मिनिस्टर आफ इंडिया है जुनाब मोदी साथ मैं उनसे गजारिश करना चाहता हूँ कि जो 40,000 लोग यहां हैं उनको रहे दिया जाए और साथी साथ जो लोग यहां आ रहे हैं और आना चाहते हैं उनके लिए हमारे मुल्का दर्वाजा कोल दिया जाना चाहिए यही वो इंसानियत के आवाज है जो इस वक्त हमें सुनना चाहिए अभी इस मौके पर हमें हिंदू और मुस्लमान का मसला नहीं है आपको याद होगा वो वक्त जब इलान कुर्दी तर्की के साहिल पे एक बच्चा च्छोटा सा दूबा मरा हुआ पाया गया था और कोई भी आने के लिए वहां तयार नहीं था इस दुनिया में फ्रांस एक ऐसा मुल्क था वहां पर हमने देखा कि जिसने अपना दर्वाजा उस तर्की और शाम के लोगों के लिए खोल दिया और हमने देखा किस तरह से फ्रांस का कद पूरे दुनिया में बहुत उंचा हो गया इसलिए अभी एक अच्छा लेसन है हमारे मुल्क के लिए हमारे प्रामिनिस्टर के लिए कि हम भी इस दुनिया में एक बेहतर स्टेटस के लिए जो लड़ाई लड़ रहे हैं कि भारत भी सूपर पावर है यह सूपर पावर हिमेनिटेरिन ग्राउंड पे भी हमें दिखाना चाहिए और उन्लों के लिए दर्वाजा खोलना चाहिए लेकि सर अभी यह जो हलब नामा जिया गया है उस कोट में यह हलब नामा गौर्मेंट की तरफ से है और हमारे गौर्मेंट का आर्गुमेंट है यहां पर कि अगर यह पनाह घुजिन यहां पर आते हैं और आज तक जितने भी यहां पर केसे सुए हैं देहशतगर्दी के वहां पे कोई भी बाहरी ताकत नहीं पाई गई है। अफसोस की बात है कि हमारे मुलक के ही रहने वाले और खास तोर से संग परिवार के कुछ लोगों का नाम बाम बलास्ट और दीगर इसमें आया है लेकिन इस गरीब मस्कीन ऐसे लोगों को जिनके पास बदन पे कपड़ा नहीं है और खाने के लिए घज़ा नहीं है भला ऐसे लोग क्यों किसी भी मुलक के अंदर आकर आकर फसाद पैदा करेंगे यह सोचने की बात हैं तो आवाम साथ क्या अपील करेंगे हम भारत के अवाम देखी यह हिंदु मसलमान और सी किसाई का मस्ला नहीं है, यह एक इनसानियत का मस्ला है और इनसानियत के लिए हम सब को अपना दिल, अपना दरोازा, अपना मुल्क खोल देना होगा अगर वाकिए इस मुल्क को एक पुरानी जमूरियत के तौर पे दुनिया में जिन्दा रहना है तो ये काम अभी वक्त की जरूरत है हमें करना ही चाहिए देने हो जाए